Namaskar Doston, भारतीय जनता पार्टी ने मोहन यादव के नाम का दांव खेलकर लोकसभा चुनाव में जीतने के लिए पूरा प्लान बना रखा है, पूरा खेल तैयार कर रखा है। इसीलिए उन्हें मध्य प्रदेश का सीएम भी बनाया गया ताकि उनकी जाति का इस्तेमाल करके यूपी और बाकी राज्यों के किले को भेदा जा सके। पर यहां पर कहानी कुछ उल्टी ही निकलकर सामने आ रही है। दरअसल दोस्तों, बीते दिनों मोहन यादव को भारतीय जनता पार्टी ने उत्तर प्रदेश के आजमगढ़ जिले में भेजा था ताकि वहां के यादव वोट बैंक को वो अपने पाले में ला सके। लेकिन सीएम साहब जब मीडिया से बात करने के लिए बैठे तो यहां पर खेल ही उल्टा पड़ गया। सीएम साहब को यही नहीं पता था कि उन्हें जनता के सामने बात क्या करनी है, मीडिया से क्या बात करनी है, किस लाइन पे बात करनी है, वो कुछ भी नहीं जानते थे। जब वो मीडिया के सामने बात करने बैठे हुए थे तो उन्होंने बगल में बैठे यूपी के प्रदेश अध्यक्ष भूपेंद्र चौधरी से पूछा कि भैया हमें लाइन क्या लेनी है। मतलब कि वो पूरी तैयारी के साथ आए ही नहीं थे कि उन्हें किस बारे में बात करनी है, वो बस आकर यहाँ पर मीडिया के सामने बैठ गए थे। उन्हें कोई अता पता नहीं था कि यहाँ पर हम किस लिए आए हैं, किस मुद्दे पर आए हैं। अब उनकी ये वीडियो वायरल होने के बाद अखिलेश यादव से लेकर आम जनता तक मोहन यादव को बदपुतली कहकर ट्रोल कर रही है। हम आपको लोगों के कमेंट्स बताएंगे, लेकिन उससे पहले आप जरा ये वीडियो देखिए और देखिए किस तरीके से मुख्यमंत्री, मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री मोहन यादव कंफ्यूज्ड नजर आ रहे हैं। देखिए
क्या रखना है, लाइन क्या रखना है?
बस संगठनात्मक जैसे आज की क्लस्टर की बैठक है।
दोस्तों, इस वीडियो को सोशल मीडिया पर शेयर करके सपा प्रमुख अखिलेश यादव कह रहे हैं कि कठपुतली तो सुना था, बटपुतली पहली बार देख रहे हैं, जिसकी बात की डोरी भी किसी और के हाथ में है। आजमगढ़ की जनता कह रही है कि जिसको ये ना मालूम हो कि कहना क्या है उसको सुनना क्या। एक यूजर कह रहे हैं कि एमपी में मोदी जी द्वारा बनाए गए भारतीय जनता पार्टी के मुख्यमंत्री मोहन यादव हैं, जिन्हें ये तक पूछना पड़ रहा है कि लाइन क्या लेनी है। वहीं डॉक्टर अरुणेश यादव कह रहे हैं कि ये मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री हैं, यूपी दौरे पर आए मध्य प्रदेश के CM Mohan Yadav जी भूल गए कि किस मुद्दे पर बात करनी है। दोस्तों, आमतौर पर कोई मुख्यमंत्री भाषण देता है, कोई बयान देता है तो या तो तालियां मिलती हैं या तो उसकी बात पर, उसके बयान पर कोई कटाक्ष किया जाता है, डिस्कशन होता है। लेकिन यहाँ तो मोहन यादव के बयान पर कोई किसी तरीके का डिस्कशन हो ही नहीं सकता, क्योंकि बेचारे मोहन यादव को खुद ही नहीं पता कि वो यहाँ क्या करने आए हैं, क्या उनका काम है, उन्हें मुख्यमंत्री क्यों बनाया गया है, शायद ये वो भी नहीं जानते। दोस्तों, मोहन यादव का ये उत्तर प्रदेश दौरा बहुत खास माना जा रहा था। इसके पीछे वजह ये थी कि वो समाजवादी पार्टी के गढ़ को अपनी जाति के नाम पर भेद सकें, क्योंकि वो भी यादव हैं और भारतीय जनता पार्टी उनकी जाति के सहारे ही उत्तर प्रदेश में अब भाजपा का वोट बैंक बनाना चाहती है, यानी यादव वोट बैंक को इकट्ठा करना चाहती है। लेकिन यहाँ पर मोहन यादव ने कोई दांव खेलने के बजाय, वोट बैंक को इकट्ठा करने के बजाय भारतीय जनता पार्टी की भरी महफिल में फजीहत करवा दी। वहीं ये भी माना जा रहा है कि CM Mohan Yadav जल्द ही यूपी में चुनाव प्रचार भी शुरू कर सकते हैं, पर क्या वो उस प्रचार में भी अपने बगल में बैठे नेताजी से यही पूछेंगे कि भैया क्या बोलें या किस पर बयान दें, ये बड़ा सवाल हो रहा है। वैसे दोस्तों, आप मोहन यादव के इस वीडियो के बारे में क्या सोचते हैं हमें कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताइएगा। ये खबर आप ulta chasma uc पर देख रहे हैं। मेरा नाम है फरीन अंसारी, आप रहें स्वस्थ मस्त, बस यही है दुआ हमारी। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा।